Hello everyone, RutuRaJ 97 channel में आपका स्वागत है दोस्तों। और आज की व्लॉग में हम एक इंटरेस्टिंग टॉपिक लेंगे भाई। तो कुछ लोगों के ऐसे क्वेरीज है, मतलब मुझे question पूछा गया कि भाई स्पेशली हम बात करें सीडान गाड़ियों के, जैसे कि आप देख सकते हैं ये मेरी डिज़ायर है, तो इन गाड़ियों में हम जब ये पीछे वाले शीशे की बात करें तो, तो आपको पता ही है कि इतना सा जो होता है ये हमारा जो होता है वो शीशा स्लाइड होता है, और ये जो टुकड़ा रहता है ये फिक्स होता है, जैसे कि आपको पता है, मतलब यहाँ पर ये पार्टीशन होता है। और अगर हम बात करें आगे वाले की तो यहाँ पर ये जो पूरा होता है वो स्लाइड होता है। कुछ गाड़ियों में जैसे कि इनोवा वगैरह होते हैं उसमें यहाँ पर ब्लाइंड स्पॉट होता है, तो उतना सा शीशा जो होता है वो फिक्स रहता है और ऐसे कट टू कट होता है। पर इन गाड़ियों में देखें तो यहाँ पर कोई ब्लाइंड स्पॉट वगैरह नहीं होता, तो पूरा ऐसा आप नीचे रोल कर सकते हैं। पर बात करते हैं यहाँ पर पीछे की, तो यहाँ पर इतना सा ही होता है। तो ऐसा क्यों होता है, पीछे वाला भी ऐसा यहाँ पर पार्टीशन, मतलब ये पार्टीशन क्यों होता है, इसके बदले अगर पूरा शीशा देते तो क्या होगा, ऐसा भी दे सकते हैं। तो ये कुछ क्वेरीज है, एक question है, तो मैं आपको डायरेक्टली बताऊँ यहाँ पर। तो मानिए दोस्तों कि यहाँ पर पार्टीशन नहीं है। चलिए पहले मैं आपको बता देता हूँ, तो यहाँ पर इतना सा जो शीशा होता है, तो जब आप रोल करते हैं तो ये पूरा शीशा डोर के अंदर नीचे से यहाँ तक आ जाता है। मतलब इतना सा शीशे की कितनी लंबाई होती है, अगर आप पूरा नीचे करें तो इतना सा पीछे तक आ जाता है। और वही अगर हम यहाँ पर मानिएगा कि कोई पार्टीशन नहीं है, इसके बदले पूरा शीशा है, तो ये जब हम नीचे करेंगे तो ये नीचे, मतलब इसकी भी लंबाई आप अगर देखोगे तो यहाँ पर छोटा है दोस्तों, पर यहाँ पर इसका जो स्टार्टिंग पॉइंट है उसकी लंबाई इतनी है, आप देख सकते हैं ये जो है उतना ही ये है, ये दोनों की सेम है। तो ये जब नीचे स्लाइड होगा दोस्तों तो यहाँ पर ऑलमोस्ट नीचे आएगा, तो यहाँ पर कुछ दिक्कत हो सकती है, क्योंकि जो नीचे आएगा तो वहाँ पर टच हो सकता है। तो इसलिए इन गाड़ियों में पीछे वाला जो हिस्सा होता है वो स्पेशली फिक्स दिया रहता है। और इतना सा ही, जैसे हम बात करें रेक्टेंगल की, तो इस तरह का रेक्टेंगल डिज़ाइन में आप देखो तो इतना सा ही स्लाइड होता है। तो इससे जुड़ा और एक सवाल भाई कि अगर यहाँ पर ये स्लाइड नहीं हो सकता तो इतना सा ही स्लाइड होता है, तो ये दिया क्यों रहता है? इसके बदले चाहते तो पूरी ऐसी बॉडी भी फिक्स कर सकते थे, मतलब ये जो बॉडी है। तो मैं आपको बताऊँ दोस्तों, तो यहाँ पर ये जो शीशा रहता है उसको सभी साइड से ठीक तरह से यहाँ पर थिकनेस जो है वो मेंटेन की रहती है। अभी आप देखोगे यहाँ पर ये वाला शीशा, तो इसको आप देख सकते हैं, तो ये शीशा इतना ही पूरा सा नीचे आता है, लेकिन यहाँ पर हम बात करें तो एक थिकनेस होती है, आप देख सकते हैं, तो ये मेंटेन की रहती है। यहाँ पर भी हम बात करें तो इधर से रहती है, और यहाँ पर इसको हम बात करें तो यहाँ पर इस तरह से थिकनेस मेंटेन रहती है। तो अगर ये शीशा नहीं होता, इसके बदले मानिएगा कि यहाँ पर पूरी बॉडी ही इस तरह से टचअप होती, तो प्रॉब्लम यही होता दोस्तों कि पीछे जो बैठेंगे रियर सीट पर उनको कंफर्ट नहीं फील होगा, मतलब उनको स्पेसेस नहीं लगेगा यहाँ पर, क्योंकि मैं आपको बता रहा हूँ अभी अंदर बैठ के कैसा फील आएगा हम इमेजिन भी करेंगे। तो अभी अंदर बैठ के हम ऐसा फील लेंगे कि अगर मानेंगे कि यहाँ पर ये शीशा नहीं है, इसके बदले यहाँ पर पूरी बॉडी पैक कर दिए तो किस तरह से लगेगा। तो अभी हम रियर सीट पर बैठेंगे यहाँ पर गाड़ी में इस तरह से, तो मानिएगा कि कोई इस तरह से पीछे बैठा है, तो यहाँ पर अगर आप देखो दोस्तों तो यहाँ पर आपका जो ये वाला शीशा है वो नीचे आ जाएगा, मतलब इतना तक आता है, आप देख सकते हैं, जैसे कि आपको रोल हो जाएगा। और ये जो भाई है आप देख सकते हैं ये, तो ये अभी फिक्स है, आपको पता ही। तो मानिएगा कि ये अभी यहाँ पर ये शीशा नहीं है, तो जब कोई भी ऐसे पीछे बैठेगा दोस्तों तो आप देख सकते हैं, तो आपको इतना ही यहाँ पर इस तरह से ये शीशा जो है वो ऑपरेट हो जाएगा और यहाँ पर पैक है। तो गाड़ी में आपको ऐसी घुटन सी फील हो सकती है, क्योंकि यहाँ पर आप देखो तो गाड़ी थोड़ी सी स्पेशियस है, फिर भी अगर ये पूरा पैक है, मानिएगा कि ये पूरा पैक है, यहाँ पर कोई भी शीशा नहीं है, यहाँ पर इस तरह से पैक है, तो आपको थोड़ी सी अनकंफर्टेबल गाड़ी में फील हो जाती है। तो इसलिए ये शीशा होता है ताकि आपको पूरी विजिबिलिटी मिले और कंफर्ट भी लगे गाड़ी में, क्योंकि आप इधर से देखो तो भाई देखिएगा तो ये जब एसी लगेगी गाड़ी में तो आप ऑब्वियसली शीशा ऊपर उठाओगे, तो यहाँ पर पूरा जो आपको इससे विजन है वो मिल जाता है। छोटा सा पार्टीशन यहाँ पर उतना भी कोई इशू नहीं है, पर जब आप यहाँ पर ये नीचे कर दो भाई तो पूरा यहाँ पर आपको विजिबिलिटी मिलेगा। और यहाँ पर ये तो आप शीशा ऑपरेट नहीं कर सकते, फिक्स है, फिर भी यहाँ से आपको ईजिली विजिबिलिटी मिल जाती है। तो गाड़ी में एक कंफर्ट फील होता है, एक स्पेसियस आपको फील होता है, क्योंकि यहाँ पर आप देखो तो देखिएगा भाई तो पूरा ये जो शेप है आपको इजीली विजिबल हो जाता है। तो ये रीजन होता है कि गाड़ी में इस तरह के शीशे दिए रहते हैं। स्पेशली मैं बात करूँ यहाँ पर सीडन गाड़ियों की, जहाँ पर शेप जो होता है पीछे का भाई सी पिलर का इस तरह से होता है, तो यहाँ पर इस तरह से आपको ये शीशा जो होता है फिक्स दिया रहता है। और स्पेशली शीशा ही होता है, कोई यहाँ पर पैकिंग वगैरह नहीं होती, तो इस तरह से आपको प्योर यहाँ पर शीशा मिलता है। और ये क्यों इतना ही स्लाइडिंग होता है वो भी मैंने आपको रीजन बता दिया, तो इतना सिंपल है रीजन। तो वीडियो पसंद है जरूर लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और मेरा चैनल दोस्तों सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर आपको ऑटोमोटिव रिलेटेड अलग अलग टॉपिक पर व्लॉग्स देखने को मिलेंगे, जहां पर मैं कार्स और हैवी व्हीकल्स के रिव्यूज भी देता हूँ। So thank you for watching and stay tune, और अगला वीडियो जरूर आएगा जल्दी।